नमस्कार मेरे प्यारे Padhaku, स्वागत है आपका the Padhaku में। The Padhaku में आज हम देखेंगे महत्वपूर्ण मकबरे। तो मकबरों से संबंधित अब तक जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उन सभी पॉइंट्स को यहाँ पर हम देखने वाले हैं। अब तक जितने भी क्वेश्चन डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम में पूछे हैं मैंने उन सभी को देख करके यहाँ पर जो है ये वीडियो बनाई है। तो इसके बाद मकबरों से संबंधित कोई प्रश्न इससे बाहर नहीं जाने वाला है। तो चलिए सबसे पहले ये बात समझिए, यहाँ पर हर पॉइंट, कहने का मतलब हर लाइन या हर शब्द जो लिखा हुआ है वो तुम्हारे सिलेक्शन के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए हर बात को ध्यान से सुने और पढ़ें भी, ठीक है। याद करने की तो तुम्हें टेंशन लेनी नहीं है, मैंने हमेशा कहा है। उसके लिए बस एक ही काम करना होता है कि वीडियो को पूरा देखिए, तो सारी चीज़ें जो है आपके दिमाग में खुद ही फिट हो जाएंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। महत्वपूर्ण मकबरों में सबसे पहले जो मकबरा आता है वो है Sultan Garhi Ka Maqbara. सुल्तानगढ़ी कहाँ है? दिल्ली के पास में है। तो Sultan Garhi Ka Maqbara इल्तुतमिश ने अपने बड़े बेटे नसरुद्दीन शाह की याद में बनवाया था। तो प्रश्न पूछा जाता है कि Sultan Garhi Ka Maqbara किसने बनवाया था? तो Sultan Garhi Ka Maqbara इल्तुतमिश ने बनवाया था और ये Bharat ka pahla makbra है। देखिए, Bharat ka pahla makbra इल्तुतमिश ने बनवाया था, इसीलिए जो इल्तुतमिश है उसे भारत में मकबरा शैली का जनक माना जाता है। तो प्रश्न देखिए, Sultan Garhi Ka Maqbara इल्तुतमिश ने बनवाया था, अपने बड़े बेटे की याद में बनवाया था। ये भारत ka pahla makbra है। इल्तुतमिश को भारत में मकबरा शैली का जनक माना जाता है। देखिए मकबरा होता क्या है, इससे पहले कब्रें तो होती थी, जैसे कोई आदमी अगर इसमें दफना दिया, ये क्या हो गई, इसकी कब्र हो गई। अगर हम इसी कब्र के ऊपर कोई बड़ा सा स्ट्रक्चर बना दें, यानी कोई बड़ी सी इमारत बना दें, तब ये क्या कहलाएगा, मकबरा कहलाएगा, ठीक है। तो कब्र के ऊपर अगर हम कोई इमारत बना देते हैं तो उसे क्या बोलते हैं, मकबरा बोलते हैं। हिंदुओं में जैसे समाधि वगैरह बोलते हैं। अगर इसी, अगर ये जो आपने अभी देखे इसी कब्र, अगर ये कब्र किसी संत महात्मा की है तब क्या बोल देंगे इसे, तब मकबरा नहीं बोलते हैं, तब क्या बोलते हैं इसे, दरगाह बोलते हैं। कहने का मतलब है सूफी संत, जो मुस्लिमों के संत होते हैं, अगर उनकी कब्र के ऊपर कोई इमारत बनाई जाएगी तो मकबरा नहीं, उसे क्या बोलेंगे, दरगाह। चलिए जो अगला मकबरा है वो है Balban ka Maqbara. Balban ka Maqbara खुद बलबन ने ही बनवाया था। तो इससे प्रश्न जो बनता है वो ये है कि ये विशुद्ध इस्लामी शैली का, यानी भारत में विशुद्ध इस्लामी शैली का पहला मकबरा कौन सा है, वो Balban ka Maqbara है। तो Balban ka Maqbara विशुद्ध इस्लामी शैली का मकबरा है। Sultan Garhi Ka Maqbara भारत ka pahla makbra है, इल्तुतमिश ने इसे बनवाया था। नेक्स्ट जो मकबरा है वो है Sikandar Lodi Ka Maqbara. Sikandar Lodi Ka Maqbara इब्राहिम लोदी ने बनवाया था। इसकी खास बात क्या है कि इसके चारों ओर पहली बार बाग देखा गया था, कहने का मतलब बाग वगैरह जो है बनाया गया था सिकंदर लोदी के मकबरे के आसपास। परंतु अगर प्रश्न पूछा जाता है चार बाग पद्धति का पहला मकबरा कौन सा है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। चार बाग पद्धति का पहला मकबरा Humayun ka Maqbara है।
अब एक एक करके इनको देखते हैं। ये रहा Sultan Garhi Ka Maqbara, किसने बनवाया था? इल्तुतमिश ने बनवाया था, भारत का पहला मकबरा। इल्तुतमिश को भारत में मकबरा शैली का जनक माना जाता है। भारत का पहला मकबरा Sultan Garhi Ka Maqbara कहाँ पर है? दिल्ली के पास में है। गुलाम वंश के तीनों शहजादे यहाँ पर जो है दफन किए गए हैं। तो कहने का मतलब ऐसा नहीं है कि एक ही बंदा, कई कई जो है मकबरे ऐसे हैं वहाँ पर कई लोगों की, उससे परिवार के कई लोग वहाँ पर जो है दफनाए गए हैं। तो चलिए ये रहा आगे, ये भी Sultan Garhi Ka Maqbara है। इसमें बीच में ये अष्टभुजाकार जो है एक गुम्बद, गुम्बद तो क्या ये चबूतरा सा बना हुआ है, ठीक है। तो चलिए अब आ जाते हैं आगे Balban ka makbara. ये आप देख पा रहे हैं झाड़ी झकरों में गरीब सा है ये Balban ka makbara. तो बलबन के मकबरे की खास बात क्या है, ये विशुद्ध इस्लामी शैली का मकबरा है। ये रहा Balban ka makbara. तो ये Balban ka makbara विशुद्ध इस्लामी शैली का भारत में पहला मकबरा, और ये है बलबन की कब्र। आगे देखिए ये रहा, ये भी Balban ka makbara की दूर से ली गई फोटो है। विशुद्ध इस्लामी शैली का पहला मकबरा Balban ka makbara है। ये है Balban ka makbara. आगे Sikandar Lodi Ka Maqbara मैंने अभी बताया था, इब्राहिम लोदी ने इसका निर्माण कराया था। ये भी कहाँ है? दिल्ली में ही है। तो आप देख पा रहे हैं इसके चारों ओर ये बाग पहली बार देखने को मिल रहा है। पर चार बाग पद्धति का मकबरा किसका है? Humayun ka Maqbara. तो Sikandar Lodi Ka Maqbara कहाँ पर है? दिल्ली में है। इब्राहिम लोदी ने इसका निर्माण कराया था। सिकंदर लोदी के मकबरे की ये भी फोटो दिखाई दे रही है आप लोगों को। ये भी सिकंदर लोदी का मकबरा है या फिर लोदी गार्डन, ये कहाँ पर है? दिल्ली में है। आगे देखिए सिकंदर लोदी का मकबरा और लोदी गार्डन कहाँ है? ये दिल्ली में। दोबारा से रिवाइज करते हैं। Sultan Garhi Ka Maqbara इल्तुतमिश ने बनाया था, भारत का पहला मकबरा, और इल्तुतमिश को भारत में मकबरा शैली का जनक माना जाता है। Balban ka makbara और लाल महल, ये दोनों बलबन ने बनवाए थे। याद करने का तरीका ऐसा है कि खून खराबा ज़्यादा पसंद था बलबन को, तो लाल महल जो है किसने बनवाया? लाल यानी खून जैसा महल बलबन ने बनवाया था। Balban ka makbara बलबन ने बनवाया था। ये कहाँ पर है? दिल्ली के पास में है। विशुद्ध इस्लामी शैली का पहला मकबरा। अब आगे आ जाइए, शेरशाह सूरी का मकबरा कहाँ पर है? सासाराम जो है जगह है, बिहार में है ये। तो शेरशाह सूरी, शेरशाह यानी कोई व्यक्ति कितना भी शेरशाह हो, सास के आगे सब राम राम करते हैं। तो शेरशाह सासाराम, ठीक है। शेरशाह सूरी का मकबरा सासाराम बिहार। कितने भी शेर हो, सास के सामने जो है सब राम राम करते हैं। तो शेरशाह का मकबरा सासाराम बिहार में है। देखिए शेरशाह की मृत्यु हुई कैसे थी? शेरशाह कालिंजर विजय पर गया हुआ था। वहां पर उसके जो लोग थे, जैसे ये कालिंजर का किला है, उस पर गोले दाग रहे थे। एक गोला छिटक करके ये शेरशाह का टेंट है उसमें आकर के गिर गया। तो उसके बाद होता क्या है, शेरशाह अधजली अवस्था में यहाँ पर जिंदा पड़ा रहता है और देखता रहता है। जैसे ही वो कालिंजर का किला जीत लेता है, उसके बाद उसकी मृत्यु हो जाती है। तो कालिंजर में उसकी मृत्यु होती है शेरशाह की, प्रश्न पूछा गया है, परंतु उसका मकबरा कहाँ पर है? सासाराम बिहार में है। उसके बाद सासाराम में लाकर उसे दफना दिया जाता है। शेरशाह की मृत्यु कालिंजर विजय के दौरान होती है। प्रश्न पूछा जाता है कि शेरशाह की मृत्यु किस विजय में होती है? कालिंजर विजय। उसकी अंतिम विजय क्या है? कालिंजर का किला है वो यूपी में, उसकी विजय शेरशाह सूरी की अंतिम विजय है। फिर से सासाराम बिहार में ला करके दफना दिया जाता है। सासाराम बिहार में क्या है? शेरशाह सूरी का मकबरा है। रोहतास का किला है दिल्ली में पुराना किला किसने बनवाए थे? शेरशाह सूरी ने बनवाए थे। एक और चीज मैं यहाँ आपको बताऊं, जैसे हम आगे मुगल वंश पढ़ेंगे, शेरशाह सूरी जब तक जो है, शेरशाह सूरी किसमें था? बाबर की सेना में काम करता था। बाबर के बाद हुमायूं को इसने भारत से भगा कर रखा। हुमायूं भारत में तभी आ पाया जब शेरशाह सूरी की मृत्यु हो गई। तो हुमायूं को इसने हमेशा जो है बाहर ही रखा भारत से शेरशाह सूरी ने। शेरशाह सूरी ने ही भारत में जीटी रोड, जिसे हम जीटी रोड कहते हैं, उसका निर्माण कराया था शेरशाह सूरी ने। तो शेरशाह सूरी का मकबरा सासाराम बिहार में है। देखिए ये रहा आपके सामने शेरशाह सूरी और ये रहा इसका मकबरा। इसके मकबरे के चारों ओर तालाब है, यानी ऐसा लगता है जैसे कि जो आपने अमृतसर का गोल्डन टेम्पल देखा होगा। तो ये सासाराम बिहार में ये क्या है, जो है शेरशाह का मकबरा है, क्योंकि इसके चारों ओर क्या है, तालाब है। सासाराम बिहार शेरशाह का मकबरा। आगे देखिए मुगल शासकों को पढ़ने से पहले ये काम कर दीजिए, अगर वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक कर दो, शेयर बाद में कर देना देखने के बाद, पर कर जरूर देना, और सब्सक्राइब कर लो अगर नहीं किया है, कर लिया तो बहुत बहुत धन्यवाद, और बेल आइकन जरूर जो है दबा दें। तो चलिए मुगल शासकों को देखते हैं। अभी जो हम पढ़ रहे थे वो सल्तनत कालीन शासक थे। मध्यकाल को दो भागों में विभाजित किया गया, एक तो सल्तनत काल के जिसमें आपने इल्तुतमिश, कुतुबुद्दीन ऐबक और बलबन वगैरह जाने थे, और मुगल शासक क्या है, बाबर, हुमायूं, अकबर, ये क्या है, मुगल शासक हैं। तो मुगल शासकों को पहले देखते हैं। सबसे पहले कौन है, बाबर है। बाबर का बेटा हुमायूं, हुमायूं का अकबर, अकबर का जहांगीर, जहांगीर का शाहजहां, शाहजहां का औरंगजेब। इसके आगे के ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं हमारे लिए। तो बाबर का हुमायूं, हुमायूं का अकबर, अकबर का जहांगीर और जहांगीर का शाहजहां, शाहजहां का औरंगजेब। इसके बाद कमजोर शासक हुए थे। तो चलिए आगे एक बार और देख लीजिए इनके कार्यकाल अगर देखने तो वीडियो रोक करके आप लोग देख सकते हैं, पर मेरा काम यहाँ मकबरों से संबंधित है। बाबर, हुमायूं, बाबर का बेटा हुमायूं, हुमायूं का अकबर, अकबर का जहांगीर, जहांगीर का शाहजहां और शाहजहां का औरंगजेब। तो चलिए औरंगजेब की 1707 में मृत्यु हो जाती है। उसके बाद जो है ये कमजोर पड़ना शुरू हो जाता है मुगल शासन। सबसे पहले आ जाते हैं Babar ka makbara. देखिए Babar ka makbara काबुल अफगानिस्तान में है। Babar ka makbara कहाँ पर है? काबुल अफगानिस्तान में। प्रश्न बनता है कि किसका निम्नलिखित में से किसका मुगल शासक का मकबरा बाहर से बाहर है, तो उसमें नाम आ जाता है बाबर का। औरों का भी मकबरा बाहर से बाहर है, उसको भी देखेंगे, पर बाबर का कहाँ पर है? काबुल अफगानिस्तान में। बाबर की मृत्यु जो है आगरा में होती है और आगरा में ही उसे दफना दिया जाता है, परंतु बाबर चाहता था कि उसका जो है उसे दफनाया जाए काबुल में, तो शेरशाह सूरी बाद में उसे काबुल में जो है दफनवा देता है। कहाँ पर है ये? अफगानिस्तान में। ये जो देख पा रहे हैं ये है बाबर का मकबरा।
अब देखिए बाग ए बाबर, प्रश्न बनता है बाग ए बाबर का निर्माण किसने कराया था? तो बाग ए बाबर यानी एक बाग है जिसका निर्माण बाबर ने खुद कराया था। उसी बाग ए बाबर में आप ये देख रहे हैं किस क्या है, ये बाबर का मकबरा बनवाया गया है। कहाँ पर है ये? काबुल, अफगानिस्तान में। तो बाग ए बाबर में क्या है? बाबर का मकबरा है। ये जगह कहाँ पर है? काबुल, अफगानिस्तान में। किसने इसका निर्माण कराया था? तो है बाबर ने बाग ए बाबर का निर्माण कराया था। आगे आइए, Humayun ka Maqbara. Humayun ka Maqbara दिल्ली में है, एकमात्र मुगल शासक जिसका मकबरा कह सकते हैं दिल्ली में है, ठीक है, क्योंकि हम जो पढ़ रहे हैं उनमें से इसी का मकबरा दिल्ली में है। हुमायूं बेचारे की जो है हमेशा इच्छा रही थी कि वो दिल्ली में रहे, पर लास्ट में आके दिल्ली में दफन हो पाता है, क्योंकि पूरी ज़िंदगी तो इसे शेरशाह सूरी भारत में घुसने नहीं देता। तो Humayun ka Maqbara कहाँ पर है? दिल्ली में। इसके मकबरे की खास बात क्या है कि ये चार बाग पद्धति का पहला मकबरा है। चार बाग यानी इसके चारों ओर बढ़िया डिजाइनर जो है चार बाग हैं। इस पद्धति का पहला मकबरा है ये भारत का। भारतीय उपमहाद्वीप का पहला उद्यान मकबरा, इस तरीके से प्रश्न पूछा गया था। तो उद्यान मकबरा किसका है? जो है हुमायूं का है। इसे बनवाया किसने था? हाजी बेगम या बेगा बेगम ने? ये अकबर की सौतेली माँ थी, हाजी बेगम नाम देगा कहीं पर, कहीं पर बेगा बेगम भी हो सकता है। तो इन्होंने इसका निर्माण कराया था हुमायूं के मकबरे का। तो हुमायूं की जो बेगम थी हाजी बेगम या बेगा बेगम, उन्होंने हुमायूं के मकबरे का निर्माण दिल्ली में कराया था। चार बाग पद्धति का पहला मकबरा, भारतीय उपमहाद्वीप का पहला उद्यान, उद्यान कहा जाता है बाग को। इसे ताजमहल का पूर्वगामी भी कहा जाता है। तो कहने का मतलब है कि ताजमहल बनाने का आइडिया किस मकबरे को देख करके आया था? हुमायूं के मकबरे को। तो ताजमहल का पूर्वगामी भी इसको कहा जाता है। ये आप देख पा रहे हैं, ये है Humayun ka Maqbara दिल्ली में। इस चार बाग पद्धति का चारों ओर बाग देख पा रहे हैं, चार बाग पद्धति का पहला मकबरा है Humayun ka Maqbara. अब आ जाइए Akbar ka makbara, सिकंदरा में है। बस यहाँ से यही प्रश्न पूछा जाता है कि Akbar ka makbara कहाँ पर है? सिकंदरा में, आगरा के पास में ही ये सिकंदरा नामक जगह। अकबर को आगरा बड़ा पसंद था। आगे हम जब निर्माण पढ़ेंगे तो अकबर ने सारे मोस्टली जो है स्ट्रक्चर या जितने भी चीज़ें बनवाई हैं वो फतेहपुर सीकरी में, वो भी कहाँ पर है? आगरा के पास में है। तो अकबर खुद को सिकंदर जितना महान मानता था, उस तरीके से आप याद कर सकते हैं। Akbar ka makbara कहाँ है? सिकंदरा में। अकबर कहता था मुझ में क्या कमी है, सिकंदर से ज़्यादा महान मैं हूँ, ये ट्रिक है। तो अकबर सिकंदरा में है, इसका मकबरा आगरा के पास में, ये मकबरे की फोटो है। आगे आ जाइए Jahangir Ka Maqbara, ये अकबर का पुत्र है जहांगीर, इसका मकबरा कहाँ पर है? शाहदरा लाहौर में। तो प्रश्न पूछा जाता है कि Jahangir Ka Maqbara कहाँ पर है, तो ये भारत से बाहर है। बाबर का भी भारत से बाहर था और जहांगीर का भी है शाहदरा लाहौर में। इसे बनवाया किसने था? तो जहांगीर की पत्नी नूरजहां ने इसको बनवाया था। नूरजहां ने एक और जो है मकबरा बनाया था, उसे Atma daulah Ka Maqbara कहा, कहा जाता है, या Atma daulah Ka Maqbara नूरजहां के पिता का मकबरा है। अगला मकबरा हम देखेंगे। तो ये जो मकबरा है Jahangir Ka Maqbara है, कहाँ पर है? ये लाहौर में है, ठीक है।
भारत से बाहर तीन मकबरे, एक तो बाबर का हो गया, एक जहांगीर का हो गया, एक बहादुर शाह जफर। बहादुर शाह जफर का नाम आगे मैंने नहीं बताया था, पर बहादुर शाह जफर आपको याद होना चाहिए। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद बहादुर शाह जफर को रंगून भेज दिया जाता है, है ना। तो अंतिम मुगल बादशाह कौन है? बहादुर शाह जफर। तो इसका मकबरा कहाँ पर है? रंगून, म्यांमार में। तो जहांगीर के मकबरे के बाद अकमल अगला मकबरा जो है एतमा उद्दौला का मकबरा, ये कहाँ पर है? आगरा में है, ठीक है। तो इसे बनवाया कित-, किसने था? नूरजहां ने, जो जहांगीर की पत्नी थी उसने इसका निर्माण कराया था, क्योंकि ये उसके पिता का मकबरा है। उसके पिता का नाम क्या था? मिर्जा गयास बेग। प्रश्न पूछा जाता है मिर्जा गयास बेग का मकबरा किसने बनवाया था? नूरजहां ने बनवाया था, नूरजहां ने। एतमा उद्दौला इनको उपाधि मिली हुई थी, ये वित्त मंत्री थे नूर, ये Jahangir के काल में। तो एतमा उद्दौला का मकबरा किसने बनवाया है? नूरजहां ने, क्योंकि ये इसके पिता थे मिर्जा गयास बेग। उनका मकबरा है, कहाँ पर है ये? आगरा में। आप देख पा रहे हैं ये रहा मिर्जा गयास बेग का मकबरा आगरा में। अगला देखिए Shahjahan ka maqbara सबको पता है आगरा में है, क्योंकि ताजमहल में ही शाहजहां और मुमताज दोनों की कब्रें बनी हुई है। तो सुंदर सा ताजमहल कहाँ पर है? ये आगरा में है, इसमें ही दोनों की कब्रें हैं, शाहजहां और मुमताज की। तो अगली फोटो में ये शाहजहां और मुमताज की कब्रों की फोटो है। तो इनका मकबरा कहाँ पर है? आगरा में। अब देखिए Aurangzeb ka maqbara. Aurangzeb ka maqbara औरंगाबाद महाराष्ट्र में है। औरंगजेब ने ही ये इसका औरंगाबाद का नाम पहले फतेह नगर या अहमदनगर था, सॉरी अहमदनगर था, बाद में इसने इसका नाम क्या बनाया? औरंगाबाद। तो औरंगजेब का मकबरा कहाँ पर है? औरंगाबाद महाराष्ट्र में। औरंगाबाद में ही क्या है? अजंता और एलोरा की गुफाएं हैं। देखिए इसका मकबरा सबसे गरीब सा मकबरा दिखाई दे रहा होगा आपको, क्योंकि औरंगजेब ने क्या कहा था कि मेरे जो मकबरा या मेरी जो समाधि है उस पर कोई एक्स्ट्रा पैसा खर्च ना किया जाए। औरंगजेब अपना खर्चा चलाता था कुरान की प्रतियां और टोपियां बनाकर, तो उसी से जो कमाई होती थी उसी से उसके मकबरे का निर्माण हुआ। बाद में अंग्रेजों ने इसके आसपास जो है मार्बल वगैरह लगवाया था। तो औरंगजेब का मकबरा कहाँ है? औरंगाबाद महाराष्ट्र में। औरंगजेब वैसे क्रूर शासक कहा जाता है, जिंदा पीर भी कहते हैं कुछ लोग, पर इसकी खास बात यह थी कि ये अपना खर्चा कभी भी जो है राजकोष या उससे नहीं चलाता था, खुद ये कुरान की प्रतियां लिखता था और साथ में टोपियां बनाता था, उससे जो कमाई होती थी उससे ये अपना निजी खर्चा चलाता था। औरंगाबाद महाराष्ट्र में। औरंगजेब का मकबरा औरंगाबाद में है। औरंगजेब की बीवी का मकबरा, जिसे हम बीवी का मकबरा भी कहते हैं, ये भी औरंगाबाद महाराष्ट्र में है। ये खास बात इसकी समझिए, जो बीवी का मकबरा है इसे दक्षिण का ताजमहल, महाराष्ट्र का ताजमहल या भारत का दूसरा ताजमहल कहा जाता है। इसका निर्माण किसने कराया था? औरंगजेब के बेटे आजम शाह ने कराया था इसका निर्माण। दिलरास बानो बेगम या रबिया उद दौरानी इसकी माँ थी, उसकी याद में इसने कराया था।
यहाँ पर समझिए, देखिए दक्षिण का ताजमहल, महाराष्ट्र का ताजमहल या भारत का दूसरा ताजमहल कहा जाता है, या गरीबों का ताजमहल भी, क्योंकि इसको बिल्कुल ताजमहल की तरह बनाने की कोशिश की गई थी पर उतना सुंदर ये नहीं बन पाया, क्योंकि उससे जो है कई ज़्यादा गुना पैसा ताजमहल में लगा था। तो इसे गरीबों का ताजमहल है, भारत का दूसरा ताजमहल बीबी के मकबरे को कहा जाता है। कई बार ऑप्शन में आजम शाह नहीं देकर रखेगा, तब आप क्या लगाएंगे कि इसे किसने बनवाया, औरंगजेब ने। तो बीबी का मकबरा कहाँ है, औरंगाबाद महाराष्ट्र में है। और दिलरास बानो बेगम या रबिया उद दौरानी, ये नाम थे जो है औरंगजेब की बीवी का, उनके लिए बनाया गया है बीबी का मकबरा। तो प्रश्न बन सकता है कि रबिया उद दौरानी का मकबरा या बीबी का मकबरा दोनों एक ही जो है चीज़ है। तो बीबी का मकबरा, रबिया उद दौरानी का मकबरा कहाँ पर है, महाराष्ट्र में है, औरंगाबाद में है। औरंगजेब ने इसका निर्माण कराया था, द्वितीय ताजमहल भी इसे कहा जाता है। अब आ जाइए रिवाइज कर लेते हैं। बाबर का मकबरा कहाँ पर है, बाबर काबुल, बाबुल काबुल, जैसे बा इसमें से ले लिया और बुल इसमें से ले लिया तो बाबुल बन गया, बाबुल काबुल, इस तरीके से याद कर सकते हैं। अफगानिस्तान में बाबर का मकबरा। हुमायूं की दिली इच्छा थी कि वो दिल्ली पर राज करे, तो दिल्ली में इसका मकबरा है। अकबर खुद को सिकंदर से भी महान समझता था, इसलिए सिकंदरा में इसका मकबरा। जहांगीर लाहौर, शाहजहाँ का मकबरा ताजमहल यानी आगरा। औरंगाबाद में है औरंगजेब का मकबरा, औरंगाबाद महाराष्ट्र, यहीं पर बीबी का मकबरा भी है। बहादुर शाह जफर अंतिम शासक है मुगल वंश का, उसका रंगून म्यांमार में है मकबरा। तो चलिए प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। बीबी के मकबरा का निर्माता कौन है? बीबी का मकबरा औरंगाबाद महाराष्ट्र में है, औरंगजेब ने इसका निर्माण कराया था, इसमें उसके बेटे का नाम नहीं है। किस मुगल शासक का मकबरा भारत में नहीं है? तो हुमायूं और जहांगीर, एक मिनट सॉरी, जहांगीर और बाबर, इन दोनों का मकबरा भारत में नहीं है। जहांगीर का लाहौर में, बाबर का अफगानिस्तान काबुल में है। Atma daulah Ka Maqbara आगरा में किसने बनवाया था? एतमादौला जो है नूरजहां के पिता थे, तो Atma daulah Ka Maqbara जो है नूरजहां ने बनवाया था। इनका नाम क्या था? मिर्जा ग्यास बेग। ये क्या थी इनकी उपाधि थी Atma daulah. आगे चलिए इनका मिलान कर लेते हैं। बाबर का मकबरा कहाँ है? काबुल में है। अकबर का कहाँ है? सिकंदरा में। जहांगीर लाहौर और शाहजहां आगरा में। तो बाद में ऑप्शन देख लेना आप लोग। आगे चलिए लास्ट प्रश्न, भारत में प्रथम मकबरा जो शुद्ध इस्लामी शैली में निर्मित हुआ है वो किसका मकबरा है? शुद्ध इस्लामी शैली में Balban ka makbara, Humayun ka Maqbara चार बाग पद्धति का पहला मकबरा है। तो चलिए thank you for watching. अगर आपने ये सब काम नहीं करे हैं तो कर दो, लाइक शेयर सब्सक्राइब ना भी करोगे तब भी हम क्या कर लेंगे तुम्हारा, ठीक है। Tata bye bye.